गुर्वानिंग बच्चों तम अमीद करते हैं कि आपने थर्ड लेक्चर देख लिया होगा वीडियो और आप एक्सरसाइज भी सौल्व कर लिया होगे यह अभी आपके सामने डिस्प्ले हो रहा है एक्सरसाइज 3 के सभी कोश्चन का सल्यूशन, डिटेल सल्यूशन आज हम इन कुश्चन का डिस्कसन नहीं करने जा रहे हैं क्योंकि आज का वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा क्योंकि कुछ इंपोर्टन कॉंसेप्ट में डिस्कस करने है तो अगर आपको फिर भी कोई कुश्चन डाउट रह जाता है तो आप कमेंट सक्षन में कल रिप्लाइ कीजिएगा हम आपको जो बच्चे वे कुश्चन से उनका मतलब की सही सल्यूशन आप तक पहुचा देंगे, ठीक है तो फिर आज का हम लोग नया टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं बच्चों, आज जो हम लोग नया टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो है आइडियल एंड नौन आइडियल सल्यूशन सल्यूशन तब लोग पढ़ चुके हैं क्या होता है तो इसको कब आइडियल बोलेंगे और कब हम लोग नौन आइडियल बोलेंगे यह आज पढ़ना है तो सबसे पहले आइडियल सल्यूशन के बारे हम पढ़ते हैं तो देखिए आइडियल सल्यूशन को डिफाइन कैसे करते हैं किस सल्यूशन को आइडियल सल्यूशन बोलेंगे तो यह जो define होता है यह Rawls law के अधार पर होता है क्या है solution which obeys Rawls law over all concentration range इसका मतलब समझते हैं मेनिंग क्या है तो Rawls law का मतलब है जैसे अगर आपने दो component का solution बनाया है A plus B तो जब solution बनाते हैं जैसे A और B का अपने मिला दिया container में इसको close कर दिया इसमें दो component है A plus B तो यहाँ पर जो vapor बनता है A plus B का मिला करके इस vapor का जैसे pressure निकालना होता है तो pressure of solution वो कैसे निकालते हैं हम क्या करते हैं पहले pressure exerted by A निकालते हैं जो की होता है P not A X A के बरावर और फिर करते हैं हम लोग pressure exerted by B निकालते हैं कि इसमें B कितना pressure exert कर रहा होगा तो वो होता है P not B X B के बरावर और pressure of solution अगर हमें निकालना होता है तो हम क्या करते है PA और PB को जोड़ देते हैं तो यह जो तरीका है PA निकालने का P not A X A और PB निकालने का P not B X B यह तो theoretical तरीका होगा ना theoretical तो यह आप यह formula यूज कर रहा है पर A के द्वारा लगाया गया pressure और B के द्वारा लगाया गया pressure जोड़ करके PA प्लस PB यह होता है solution of pressure अब आपको experiment करके check करना है experiment करना है और बताना है कि यहाँ पर यह solution बना है तो इसका यह जो vapor है ने यह वाले vapors जो vapor में दिखा रहा हूँ आप manometer या barometer जो भी pressure measuring device है उससे इसका pressure measure कीजे और यह pressure experimentally जो measure किये हैं वो अगर इस तरीके से measure किया है solution का pressure किस तरीके से तो PA और PB निकाल करके तो theoretical तरीके से जो आप solution का pressure measure कर रहा है वो ही अगर experimentally measure किया गया pressure के बराबर हो जाए तो आप बोलेंगे solution कैसा है यह ideal solution कैसा solution है ideal solution है तो summary में अगर कहा जाए तो यह summary है क्या है अगर experimental measure किया वा pressure किस इसका pressure यहाँ जो vapor बना यह वाला vapor इसमें जो experimental आप pressure measure करता है ना वो pressure अगर rawlt equation से rawlt law के equation से measure किया pressure के बराबर आ जाए तो आप बोलेंगे यह कैसा solution है यह ideal solution है ठीक है अब देखते हैं कि non-ideal कब बोलेंगे तो non-ideal solution पहले बोलेंगे किसको उसको define कर लेते हैं किसको non-ideal solution बोलेंगे तो non-ideal का मतलब होता है solution which does not obey rawlt law मतलब rawlt law को follow नहीं करता है over all concentration ranges देखिए जब भी हम vapor pressure experiment करते हैं तो temperature change नहीं कर सकते हैं तो temperature change करेंगे तो vapor pressure change हो जाएगा ठीक है तब को करना क्या है non-ideality check करने के लिए container लेजे उसको close कर दीजे उसमें दो liquid डालिए A और B इसमें क्या कर डालें हम लोग A प्लस B अब यहाँ जो vapor बना है इस vapor के द्वारा लगा गया pressure measure के ज़े experiment से उसको बोल दीजे P experimentally अब क्या के ज़े roll slow लगाई है तो roll slow क्या बोलता है कि solution का जो pressure आना चाहिए वो किस के ब्रावर आना चाहिए वो आना चाहिए A के द्वारा लगाया गया pressure प्लस B के vapor के द्वारा लगाया गया pressure A के vapor कितना pressure लगाते हैं वो लगाते है P naught A X A यह roll slow के उनसार है और B के वेपर कितना प्रेशर लगाते हैं, तो P not B, X B, तो यह जो इस तरीके से, theoretically जो आप प्रेशर मेजर करेंगे, यही प्रेशर अगर experimentally आजा, this is equal to P, experimentally, experiment से जो प्रेशर मेजर किया हैं, वही यह वाला प्रेशर, यह दोनों बराबर हो जाया है, तो आप बोलेंगे कैसा है, ideal है, लेकिन अगर बराबर नहीं हुआ, यह experimental प्रेशर और रॉल्ड्स लोग के दोरा लगाएगा, प्रेशर अगर बराबर नहीं है, तो क्या जो रॉल्ड्स लोग को सभी concentration range, concentration range कहने का मतलब क्या हुआ, कि आप xa xb चेंज करकर के देख सकते हैं, अलग-अलग xa xb पर xa xb का value अगर आप चेंज करेंगे, तो जो आपका ps निकल कर रहेगा, यानि कि ps मतलब x theory to theory से, रॉल्ड्स लोग यूज करके जो ps निकालेंगे वो experimental pressure के बराबर नहीं आएगा, ये बराबर नहीं आएगा, तब बोलेंगे non-ideal, चीक है, तो देखिए, अब हम लोग क्या करते हैं, ideal solution के बारे में detail से बात करते हैं, कि ideal solution क्या है, चीक है, तो देखिए, ideal solution का summary क्या है, समरी है, कि roll slot से जो आप pressure निकालते हैं, P.S. ये formula यूज़ करके, इसमें ये वाला part है, pressure exerted by A, और ये वाला part है, pressure exerted by B, तो ये pressure, ये experimentally जो प्रेसर निकालेंगे उसके बराबर होना चाहिए, चीक है, तब ग्राफिकली एक बार इसको represent करते हैं, चीक है न, ग्राफिकली represent किया जाए, तो देखिए, ग्राफ बना ये, ग्राफ में ही दोनों को जोड़ दीजिए, और फिर आप P.S. calculate कर लेजिए, इसमें ये वाला जो P.S. ये तो constant है, तब देखिए, होगा क्या ये graph हो गया, P.A. को ले लेजिए, वा एक्सिस पर, इतर हम लिख रहे हैं, P.A. को ले लेजिए, वा एक्सिस पर, और ये हो गया आपका constant, इसको हम लोगे M बोल देंगे, और ये हो गया X एक्सिस पर, इसको X बोल देंगे, तो Y is equal to MX, ये ये straight line करवा जाएगा, वैसे PB का करव अगर ब constant आपका, जिसको M मान लिजिए, और ये X एक्सिस पर लिजिए, तो Y is equal to MX, ये भी कैसा आगया, straight line, ये भी a straight line, straight line, दोनों ग्राफ आगया, इस straight line, ये वाला भी, ये वाला भी, अब एक कम करते हैं, इस ग्राफ को बना लेते हैं, तो क्या करते हैं, पहले Y एक्सिस बना य ठीक है, तो यहाँ पर हमने Y एक्सिस और X एक्सिस बनाया है, तो Y एक्सिस पर हम लोग pressure exerted by A लेते हैं, और X एक्सिस पर हम लोग लेते हैं, X A, mole fraction of A, ठीक है, तो शुरुबात में यहाँ पर होगा X A equal to 0, और X A को बढ़ाते बढ़ाते कितना ले सकते हैं maximum, X A का maximum value हो सकत है, 1, ठीक है, तो आपका graph यह, यह जो graph है Y is equal to MX, यह straight line होगा, और X A को जब 0 करेंगे, यानि X A को जब 0 करेंगे आप, ठीक है न, X A को अपने 0 कर दिया, तो यह PA क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा, 0, तो यहाँ पर 0 से start होगा, और X A को जब 1 करेंगे, this is equal to 1, X A को 1 कर द एक P note A के बरावर, ठीक है न, तो X A को 1 कर दिये, तो चले, इधर हम लोग क्या करते हैं, एक Y axis बनाते हैं, तो हमने दुबारा से एक Y axis बनाया है, ताकि हम यहाँ पर pressure के value एक P note A दिखा सकें, यह P note A pressure, यह कितना pressure है, P note A, और यहाँ से एक line खीच देते हैं, यह line है, यह dotted line खीच रहे हैं, आप चाहें तो solid line भी खीच सकते हैं, यह हो गया P A का graph, किसका graph है यह, pressure exerted by A, तो यह वाले portion का graph हमारा, यह वाले portion का graph बन चुका है, अब हम लोग P B का graph बनाते हैं, तो हम चाहें, तो इसी graph में P B को भी include कर सकते हैं, तो कैसे, तो देखिए, आपने already X A औ और Y A इदर X A दिखा दिया है न, तो आपको पता है कि X A प्लस X B यह जोड के 1 होता है, यानि कि जिस axis पर आप X A दिखाए हैं, उसी axis पर आप X B भी दिखा सकते हैं, कैसे, तो जब X A होगा यह वाला portion, जब यह होगा 0, तो X B कितना हो जागा, यह हो जाएगा 1, तो X A 0 य 1, ठीक है, और फिर जब आप X A को 1 करेंगे, यह वाला portion जब आपका 1 होगा, तो यह कितना हो जाएगा X B, यह X B हो जाएगा, X B हो जाएगा उस टेम में 0, योगि दोनों जोड करके 1 होना चाहिए, तो X A जैसे ही 1 होगा, यह वाला X A जैसे ही 1 हो गया, X B हो गया 0, ठीक है तो अब देखें, यह जो PB का ग्राफ है न, यह PB जो है, PB का ग्राफ, जब X B 0 है, एकस B जब 0 था, तो PB कितना था, PB था X B 0, तो PB हो गया 0 आपका, यह PB हो गया 0, यहाँ पर 0 पे देखिया हम इंडिकेट कर दिया, और जब X B 1 हो गया, यह X B जब हो गया आपका 1 के बरावर तो PB कितना हो गया, यह PB की बरावर हो गया, ठीक है, तो X B 1, एकस B जब 1 हुआ, तो PB का वैल्यू कुछ आएगा, इदर पी नोट बी दिखा दिया, पी नोट बी है, बी का प्योर फॉर्म में वेपर प्रिशन, यह PB दिखा दिया, और फिर क्या किए आप इस दोनों लाइन लाइन को जोड़ दिजे, एड मतलब मिला दिजे, तो आपका ग्राफ बन जाएगा PB का, ठीक है, यह हमने दोनों लाइन को जोड़ दिया, तो यह जो ग्राफ बना है, यह PB का ग्राफ बना है, ठीक है, तो इस तरीके से हर एक बच्चे को एक ही ग्राफ के अंदर PA और PB, त दिखे, तो अब दिखे क्या करना होगा, अब करना होगा हमें कि P0AXA, पिनोट AXA मतलब यह जो PA है, PA का ग्राफ है, और प्लस यह जो PB का ग्राफ है, इस दोनों को जोडेंगे, तब को क्या मिलेगा, PS का ग्राफ मिलेगा, ठीक है, तो दिखे, पहले सुरुवात में वाले पॉइंट पर, यह वाले पॉइंट पर जब XA है 0, तो PA कितना है, XA जब है 0, तो PA है 0, PA equal to 0, तो यह 0 वाला हो गया, PA का ग्राफ देख रहा है, यह वाला PA ग्राफ इदर 0 है, तो इस टाइम पर PB वाला ग्राफ कितना है, यह पी नोट B, तो 0 प्लस पी नोट B जोड या फिर जब XB 0 है, XB 0 है, XB 0 है, तो PB कितना होगा, PB होगया 0, ठीक है, और जब XB 0 है, तो XA है 1, तो XA जब 1 है, तो PA कितना होगया, तो उस टाइम में PA वाला ग्राफ में देखे, यह पी नोट A के बरावर है, जब XA 1 है, तो PA है पी नोट A के बरावर, ठीक है, तो यह यह हो गया 0 और यह हो गया P not at, इस दोनों को जोड़ेंगे जोड़ के लिए चितना हैगा, 0 plus P not at हो जाएगा P not at, यह दूसरा point मिल गया हमें, तो अब यह दोनों point को आप join कर दिए, यह join कर दिए हमें, ठीक है, तो यह जो मिला है आपको, यह किस का graph मिला है, यह pressure of solution का graph मिला ठीक है ना तो XA XB change हो रहा है और XA XB change होने से XSB change होने का मतलब इसका मतलब है कि यह जो equation है ना यह देखिए PS वाला equation पर फिर से एक बार जाते हैं हम लोग यह PS वाला equation इसमें XA और XB change हो रहा है और उसके चलते PS जो है उस वो vary कर रहा है तो वही ग्राफ हमने यहां पर represent कर देए यह वाला ग्राफ हो गया चिक है चलिए अब आगे बढ़ते है तो अभी जो हमने पढ़ा उसको एक बार summarize कर लेते हैं तो यह वही वाला ग्राफ है XA equal to 0, XB equal to 1, XA equal to 1, XB equal to 0 तो यह जो यहां पर ग्राफ दिख रहा है आपको यह ग्राफ है PA का, PA यानि P0AXA और यह जो ग्राफ दिख रहा है आपको यहां पर यह PB का ग्राफ है जो कि P0B, XB के बराबर है और इस दोनों को जोड देंगे तो यहां जो solid line वेला ग्राफ दिख रहा है ना, यह ग्राफ है pressure of solution यानि की PA plus PB और यह जो pressure of solution है, यह experiment करके जो आप pressure निकालेंगे उसके बराबर होना चाहिए, तब आप उसको बुल देंगे ideal solution ठीक है, तब हम बात कर रहे हैं कि आखीर किस condition में, A और B का ऐसा क्या खासियत होना चाहिए, उस दोनों को मिलाएंगे तो क्या condition होना चाहिए कि वो ideal solution बनाएं, इसके लिए देखे क्या है, पहले एक container में आपने A ले लिया और A और A के दो मॉलक्यूल हैं, जिसे मान ले जाएंगे ये liquid हैं, A और A के मॉलक्यूल, आपस में ये लोग interact करें, इंट्रेक्ट मतलब बेसिकली ये liquid के मॉलक्यूल आपस में attractive force लगाते हैं, तो मान ले जाएंगे ये लोग जो attractive force लगा रहे हैं, आपस में वो 10 newton का force है, तो अगर आपको ideal solution बनाना है, तो आपको करना क्या पड़ेगा, अगर किसी container में एक दूसरा component B लेते हैं, तो B और B के बीच में भी, आपको B component इस तरीके से लेना है, कि B और B के बीच में लगने वाला ये जो B और B liquid होगा, liquid के molecules, इसके बीच में जो लगने वाला force होगा, वो भी कितना होना चाहिए, 10 newton या उसी के आसपास होना चाहिए, इसी के आसपास, या यह 11 हो सकता है, 9 हो सकता है, बहुत जादा change नहीं करना चाहिए, इ B और B के बीच लगने वाले force से जादा difference नहीं होना चाहिए, तो होगा क्या, ऐसे दो liquid को मिलाएंगे, ऐसे A और B को मिलाएंगे, एक container में डाल लेंगे, तो A और B का जो आपस में interaction होगा, A प्लस B का जो आपस में interaction होगा, इसके आपस का interaction भी लगभग 10 newton का ही होगा, यान क्या, इससे होना बस ये है, इससे क्या फरक पड़ेगा, तो इससे क्या होगा, जैसे देखिए, A और A के molecule के बीच में 10 newton का force लग रहा था न, तो A को जब vapor बनना है, तो 10 newton का force तोड़ करके वो vapor बनता है, ठीक है, तो A जो vapor बनता है, अच्छा तो A जो vapor बनता है, तो कित अब अगर B को vapor बनना है, तो B कितना pressure लगाएगा, PB is equal to P0B, XB, तो B को जो vapor बनना है, वो भी 10 newton का force जो liquid molecule का अपस में लग रहा है, उस force को तोड़ करके इसको gas में जाना पड़ेगा न, vapor बनना पड़ेगा, जब vapor बनेगा तो, तो A जब बाहर निकल लाता, तो वो 10 newton का force लेकर के बाहर निकल लाता, को तोड़ करके बाहर निकल लाता, B जब बाहर निकल लाता, तो 10 newton के force को तोड़ के बाहर निकल लाता, तो अगर मालने जाए कि A और B को मिलाए और A और B के बीच में भी 10-10 Newton काई फोर्स लगे तो A अभी भी उतना Independence से उतना आसानी से बाहर निकल पाएगा जितना पहले निकलता था जितना A अकेला था तब निकलता था और फिर B भी उतना ही आसानी से बाहर निकल पाएगा जितना आसानी से B जब अकेला था तब निकलता था क्योंकि दोनों के बीच में A मितलब 10 Newton का इंफोर्स लग रहा है तो यह जो solution बनेगा यह ideal बनेगा यहनिकि A को जितना pressure लगाना चाहिए theoretically formula से experimentally भी उतना ही pressure लगाएगा और B को जितना pressure लगाना चाहिए formula से experimentally भी उतना ही pressure लगाएगा लेकिन अगर सोचिए कि A और B के बीच का interaction अगर मान लेज़े यह कुछ 200 Newton हो जाए तो क्या होगा A और B आपस में दो liquid इतना ज़्यादा attract करने लगेंगे एक दूसरे को कि यह लोग वेपर बनी नहीं पाएंगे और फिर क्या होगा जब यह वेपर नहीं बन पाएंगे तो फिर जो आप formula से A और B का PAPV निकालेंगे यह देखिए यह आपने calculate किया ना PAPV इधर में PA calculate किया है और इधर PV calculate किया है तो formula से PAPV calculate करेंगे यह जितना calculate करेंगे experiment से उतना निकल करके इस दोनों को जोड़ेंगे जोड़ करके जब PS निकालेंगे तो experiment से उतना pressure match नहीं करेगा क्यों नहीं मैच करेगा क्योंकि दो molecule के बीच का force इतना जादा हो गया जब solution बना है जब A और B आपस में मिले है कि यह vapor बनी नहीं पा रहा है तो experiment करेंगे तो pressure कम मिलेगा आपको चीक है ना तो P experimental theoretical pressure यानि PS के बराबर हो जाए इसके लिए condition क्या है PS जो कि आप निकालते हैं कैसे यह Rawls law यूज करके निकालते है तो यह इसके बराबर हो जाए Rawls law से calculate किया गया pressure experimental pressure के बराबर हो जाए इसके लिए condition क्या होना पड़ेगा कि A A molecule का आपस में जो interaction था B और B molecule का आपस में वही interaction रहना चाहिए और A और B को जब मिलाएंगे तो भी आपस में उनका interaction वही रहना चाहिए 10 newton का ही ठीक है तब यह बनाएगा ideal solution यह ideal solution तब बनाएगा इसको एक बार summarize करके हम लोग लिख लेते हैं चलिए तो जो हमने पढ़ा है ideal solution के बारे में उसको एक बार summarize कर लेते हैं तो ideal solution का जो condition है क्या condition है condition है all the attractive forces between A and B A and B यानि कि दो component था A और B इसके बीच में जो लगने वाला forces है और between A and A A और A के बीच में यानि कि component A था उसके molecule का आपस में जो force था या फिर component B के molecule का आपस में force यह जो तीनों attraction force है A और B के बीच में A और A के बीच में और B और B की बिच में ये सभी force कैसे है identical है कैसे है ये identical है समझ गए ये जब identical होगा तो क्या होगा फिर ये जो PA है PA का value ये देखे ये PA का graph है PA का value है P not A x A और ये PB का graph है PB यानि की P not B X B तो यहां से जो आप pressure of solution निकालेंगे इस दोनों को जोड़ करके PA प्लस PB इस दोनों को जोड़ करके जो निकालेंगे वही value हो जाएगा कौन सा value P experimental experiment करके भी उतना ही vapor pressure निकल करके आएगा ठीक है अब हम लोग बात करते हैं कि non ideal solution का क्या होगा उसका कैसा behavior होगा क्या उसके properties होगे ठीक है तब non ideal solution solution के बारे में पढ़ा उसको एक बार summarize कर लेते हैं summary क्या है summary है all attractive forces कौन कौन सा attractive forces between A and B A और B के बीच का attractive force और कौन सा है between A and A A और A के बीच का attractive force और कौन सा force between B and B तो A, A के बीच में जो attractive force है B और B के बीच में जो attractive force है तो वही attractive force किसके बीच में लग रहा है, A और B के बीच में लग रहा है, यानि कि attractive force तीनों case में identical होने चाहिए, कैसे होने चाहिए, identical, अगर identical, लगबग identical, exact identical नहीं, लगबग identical attractive forces होंगे अगर ये तीनों, AB, यानि AA और B, B के बीच में जो force हो, तो वही AB के बीच में हो जाए, तब solution कैसा बनेगा, वो ideal बनेगा, तो ideal बनेगा मतलब क्या है, उसका मतलब है, कि आप जो pressure of solution calculate करते हैं, कैसे calculate करते हैं, roll slow लागा करके, कैसे roll slow से, PA प्लस PB, PA निकलने का ये formula है, और PB का ये formula है, तो यही जो pressure roll slow से calculate करेंगे, ये बरावर हो जाएगा, P experimental, experiment करके जो आप pressure calculate करेंगे, ये वो और ये pressure बरावर हो जाएगा, ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं, कि ideal solution के क्या-क्या, examples हैं, ठीक है न, तो देखिए ideal solution का, हम बार-बार graph इशले बना रहें, ताकि ये graph अपको ध्यान दा जाती, ये PA है, ये PB है, और ये है PS, इसके example क्या-क्या है, तो इसके example लेखिए, आपको ऐसे molecules लेने पड़ेंगे, जो आपस में एक जैसे दिखते हूँ, जिनका आपस में interaction एक जैसा हो, जैसे आप बेंजीन ले लेजिए, ठीक है, ये बेंजीन है, और ये देखिए, बेंजीन जैसा ये एक molecule है, टॉलूइन, ये CS3 लगा दिए, तो ये दोनों molecule एक जैसे हैं, अलवाग, दोनों aromatic है, दोनों में polarity बहुत कम है, बिसिकल polarity मतलब ionic bond, ionic nature के bond नहीं है, सारे covalent tap के bond है, और dipole moment भी इसका बहुत कम है, तो polarity बहुत कम है, तो ये जो दोनों molecule है, वो लगबग एक जैसे molecule है, तिस दोनों को जब आप मिलाएंगे, तो कैसा solution बनेगा, ideal solution बनेगा, ठीक है, या फिर एक और है, जैसे chlorobenzene है, बenzene ले लिए, उसमें क्या लगा दिया, अपने chlorine, या फिर बenzene लेकर के उसमें लगा दिया, bromine, तो chlorobenzene, bromobenzene, ये दोनों कैसे है, identical है, एक जैसे है, तिन हम लोग बात करते है, ideal solution के properties के बारे में, तो क्या-क्या खासियत होता है, properties, तो बते हैं, ये ग्राफ है, ये पी-बी का ग्राफ है, और ये पी-एस का, ग्राफ आपको याद हो जाए, इसलिए हम बार-बार बना रहे है, properties क्या है, ideal solution के, तो देखिए, जैसे अगर आपने component A ले लिया, A ले लिया, कुछ आपने 10 ml, पहला properties के बारे में बात करता है, और B भी ले लिया 10 ml, A, B को मिला कि जब solution बनाएंगे, तो solution होगा 20 ml, ये ऐसा इसलिए हो रहा है, solution 20 ml इसलिए हो रहा है, क्योंकि A molecule और B molecule के बीच का जो interaction है, उस interaction में कोई change नहीं आया है, यहनि पहले अगर एक container में सिर्फ A था, तो A में जो interaction था, A और A के बीच में, और A कंटेनर में सिर्फ B था, B और B के बीच में जो interaction था, कुछ वैसा ही interaction A और B के बीच में है, अगर ऐसा interaction नहीं हो, तो क्या ये B से में नहीं होता, तो देखते हैं, अगर माल ले जाए, A औ के molecule आपस में गर 100 newton का force लगाने लगे, तो सोचिए दोनों molecule एक दूसरे के काफी नजदीक आ जाएगा, तो क्या होगा, ये कम जगा चेकेगा, यानि कि net जो volume 10-10 ml जोड़के 20 ml होना चाहिए था, वो 20 ml से कम हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर इस case म ideal solution अगर बंदा है, तो A और B की पीच में भी 10 newton का force लग रहा है, तो ये molecule जितना जगा पहले चेकते थे, उतना ही जगा अभी भी चेक रहा है, इसलिए volume दोनों का जूड़ जाता है, A, J, T, G, A और B का volume जूड़ गया, इसको हम लोग टेकनिकली बोलते हैं क्या, टेकनिक delta V mixing, यानि mixing जब आप करेंगे A और B को, तो mixing करने के दुरान volume का कोई change नहीं आएगा, यानि कि 10 ml और 10 ml अगर आपने लिया है, तो आपको कितना मिल जागा total, 20 ml, कोई volume का loss या gain नहीं होगा, ठीक है, इसको बोलते है, delta V mixing, 0, अब हम लोग अगले properties के बारे हम बात कर रहे है तो देखें, जितना भी properties है ना, सब का basis यही है, inter molecule के बीच में लगने वाला जो force है, हर एक properties का basis है, यह जो force लग रहा है, 10 newton, 10 newton और यह 10 newton, तो अगला properties है, delta H mixing, delta H mixing का मतलब क्या, अगर A और B को mix करेंगे, A और B को एक साथ एक container में ले लेंगे, तो कोई energy release again होगा, तो देखें, energy release again कब होता है, energy release again कब होता है, जब दो object आपस में attractive force से जुड़ते हैं, energy release होता है, आप जैसे देखें, यह earth है, और pen इदर एक pen हमान ले जाए, उसको pen गिर जाएगा, earth के उपर गिर गिर गिया, attractive force से pen गिर गिर गिया ना, इसका potential energy जो था पहले, वो potential energy कम हो जाएगा, ठीक है ना, तो जब दो object आट्रेक्टिव और से जुड़ते हैं, तो energy release होता है, जब दो object दुसरे को repel करते हैं, ठीक है, जब दो object दुसरे को repel करते हैं, यानि कि दोनों में repulsion हो रहा होता है, तो energy, attraction में energy release हो जाता है, तो जब repulsion होगा, तो energy उसको देना पड है, ये दो चीज आपस में repel करने हो दुसरे को, और दोनों को एक solution के अंदर रखना है, तो आपको repulsion को over करने के लिए energy supply करना पड़ेगा, supply करना पड़ेगा energy आपको, supply energy, ठीक है, यहाँ पर देखिए, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है, A और B आपस में, A यहाँ आपस में जितना force लगा रहे थे, उतना ही B और B लगा रहे हैं, और वही force यह और B लगा रहे हैं, तो कोई force का change नहीं हो रहा है, ना तो attraction force बढ़ रहा है, ना repulsion force बढ़ रहा है, इसलिए energy का भी कोई change नहीं होगा, delta S mixing हो जाएगा, 0, अगला property है, delta S mixing, delta S mixing मतलब, mixing के दवरान, क्या entropy का change होगा, delta S, entropy का change मतलब, orderness का change होगा, क्या, तो देखिए, delta S mixing हमेशा greater than 0 होता है, क्यों, क्योंकि देखिए, पहले container में सिर्फ A था, सिर्फ A था, दूसरे container में सिर्फ B है, और तिसरे container में A और B है, तो आप देखिए, यहाँ पर एक pure component A है, यहाँ प लिकिन जब दो चीज़ों को मिला देखिए, जैसे pure water था, कम randomness, pure sugar है, तो भी कम randomness, दोनों को मिला देखिए, तो sugar randomly mix हो जाएगा water के अंदर, तो यहाँ पर randomness बढ़ गया, randomness जो है, वो increase कर गया है, randomness increase कर गया है, मिलाने से तो entropy क्या हो जाएगा, greater than 0, कोई दिक्कत, अब अगला property है, डिल्टा जी mixing, तो डिल्टा जी mixing निकालने के दो तरिक है, एक तो समझा जाए, कि डिल्टा जी होता क्या है, डिल्टा जी है free energy का change, जब भी कोई process अपने आप होता है, तो डिल्टा जी mixing क्या होना चाहिए negative हो, तो हमको सोचना है क्या, जब दो component को मिलात है ए और बी को, तो यह जो process होता है ए और बी का mixing, क्या यह अपने आप हो जाता है, यानि कि अगर आपने सुगर और पाने को इक्षात रख दिया है, या पानी में alcohol रख दिया है, तो यह अगर mix होना है, तो अपने आप हो जगर आपको mix करना पड़ेगा, तो basically यह अपने करते हैं चमस बगरे डालके वो इसलिए ताकि mixing जल्दी हो जाए, otherwise mixing तो अपने आप होता है, पानी में alcohol भी दोगे, तो mixing अपने आप हो जाएगा, तो इसलिए जो process अपने आप होता है, उसका delta G नेगेटिव होता है, तो चुकि process spontaneous इसलिए delta G नेगेटिव है, एक और तरीक है delta G समझने का, वो क्या तरीका है, कि आप ये भूल जाएगे, आप क्या किजिए, delta G का formula लिख दीजिए, delta G क्या होता है, होता है delta H minus T delta S, delta H क्या है, ये है, 0, देखिए अब यहां लिखा, 0 हमने, minus T temperature तो एक positive quantity होता है, और delta S क्या है, एक positive quantity है, देखिए delta S greater than 0, तो delta G क्या देखिए बोल दिया, ये 0 है, और ये negative sign इदर लगा हुआ है, और temperature positive इदर भी एक positive, तो net value क्या हो गया, negative, तो delta S हो गया, delta G हो गया, less than 0, तो delta G प्रूफ करने का दो तरीका है, लेकिन आपको ध्यान क्या रखना है, ध्यान क्या रखना है, अगर process spontaneous है, ठीक है न, spontaneous, तो delta G हम हमेशा negative ही होगा, आपको और सोचने का ज़रूरत नहीं है, और दूसरी बात, कि जब भी दो component को मिलाते हैं, A plus B, तो दो चीज हमेशा एक दूसरे में randomly mix हो जाते हैं, इसलिए entropy हमेशा greater than 0 होता है, तो ये दो चीज तो हर एक solution के लिए applicable है, ideal हो या non-ideal हो कुछ भी हो, ठीक है, चलिए, अब हम लोग non-ideal solution के बारे में बात करते हैं, ठीक है, तो अभी फिलाल आपको graph पर ध्यान नहीं देना है, अभी कुछ बात बता रहे हैं, graph का use करेंगे भी हम लोग, ठीक है ना, इस वड़ी जो positive deviation है इस पर भी ध्यान नहीं देना है, अभी बस एक बात पर ज solution निकालते हैं, जिसका formula होता है, P naught A, XA, plus P naught B, XB, अब देखते हैं, कि अगर Rawls law से निकाला गया है, यह जो pressure है, solution का pressure, यह अगर experimentally निकाला गया, pressure के बराबर हो जाए, तो बोलते हैं, ideal है, अगर यह जो pressure है, यह Rawls law के formula से निकाला गया, और experimentally, यह अगर बराबर नहीं है यह दोनों आपस में बराबर नहीं है, equal नहीं है, तो बोलते हैं क्या है वो, तो बोलते हैं non-ideal, non-ideal मतलब experiment के द्वारा निकाला गया pressure, समराइज करके इसको लिख दे हम, non-ideal का मतलब, non-ideal का मतलब P experimental is not equal to, is not equal to P solution by Rawls law, Rawls law के द्वारा जो P solution निकालते हैं यह दोनों बराबर नहीं है, तो बराबर नहीं है, तो फिर क्या होगा, बराबर नहीं तो क्या होगा, या तो यह value बड़ा हो सकता है, यह value छटा हो सकता है, तो जब P experimental, doing case हो सकता है, अगर बड़ा हो जाए, या फिर सोटा हो जाए, अगर P experimental बड़ा है, P solution by Rawls law, तो इसको बोलेंगे, इसका नाम रख देंगे हम लोगे क्या, positive deviation, क्या नाम रखेंगे इसका, positive deviation, ठीक है, यह word positive मतलब P experimental जादा है, किस से, P solution calculated by Rawls law, Rawls law के द्वारा calculate किये वे, value से बड़ा है, यह देखिए, Rawls law के द्वारा calculated value है, इसलिए आया है, positive deviation, ठीक है, अब इसी बात को हम graph से समझते हैं, ऐसा कब होता है, ठीक है, तो देखिए, Rawls law काता है, कि जब A, A plus B को आप गिलाते हैं, दो component को, तो जो PA, यह जो pressure लगाना चाहिए, वो लगाना चाहिए, वो लगाना चाहिए, P naught A, X A, चिक है, तो देखिए, P naught A, X A का graph क्या, यह वला graph है, यह वला graph है, तो, तो यहाँ पर कौन सा graph है, बताइए, यह वला graph है, यह वला graph है, यह वला graph है, यह वला graph है, तो ध्यान रहें, इस बार हमने थोड़ा सा, एक्सिस पर जो value लिए, इसको change कर दिया है, ताकि आप graph बनाना सीखें, याद न करें, पहले हम लोग X A equal to 0 यहाँ पर लेते थे, इस इधर लेते थे, X B equal to 1, इस बार क्या लिया है, X B equal to 0, तब बताइए, यह वला graph है, यह line क्या represent कर रहा है, P A represent कर रहा है, या फिर P B, P B क्या है, P B है, P not B X B, चलिए, देखते हैं, तो X A अगर 1 है, X A अगर 1 है, तो P A किस के बरावर हो गया, P not A के बरावर हो गया, ठीक है तो X A अगर 1 है, तो जो pressure के value है, वो P not A है, तो यह जो value हो गया, यह वला यह है, P not A, ठीक है, अच्छा, X A अगर 0 है, इसको अगर X A को 0 कर देंगे, तो क्या होगा, P A 0 हो जाएगा, तो P A हो गया 0, 0 कब होगा, यह यहाँ पर देखे, X A जब 0 है, तो P A 0, तो यह वला जो और जो यह वाला graph है, यह P A का graph होगा, आप P B का graph देखते हैं, तो X B देखे, X B को अगर आपने ले ले लेते हैं, X B अगर आपका, X B है 0, X B 0 कब है यहाँ, तो P B कितना हो गया, यह 0 लेंगे, तो P B हो जागा 0, यह यह वाला point है, ठीक है, और X B को अगर 1 ले लेंगे 0, B, तो यह वाला graph कौन सा graph है, यह graph है, पी बी का, ठीक है, यह तो ideal case में है, अब हम लोग देखते हैं, non-ideal कब होगा, non-ideal का मतलब क्या है, non-ideal का मतलब है, कि जो experiment से value निकालेंगे, P experimental, यह value जादा हो जाना चाहिए, किस से, जो आप PA प्लस PB, इन formula से निकाल लेंगे, यह दोनो formula यूज़ करके, इसका मतलब क्या हुआ, कि formula से जितना pressure by A निकल रहा है, actual जो pressure by A का value होगा, वो formula से निकाले वे value से जादा होगा, PA actual, जो है न, वो formula के PA से जादा होगा, और फिर वैसा ही, PB actual, वो formula के PB से जादा होगा, तभी तो दोनों को जब जोड़ेंगे, actual value जब जोड़ता होगा experimental value, यह जब जोड़ता होगा, तो PA experimental निकलता होगा, तो वो PA, PB के sum से जादा हो जाता होगा, इसका मतलब क्या हुआ, कि हम लोग जो यह graph देख रहा हैं, यह वाला, PB का graph यह वाला, यह PB का actual graph नहीं है, यह तो theoretical graph है, रॉल्ट लोग के formula से, textual graph क्या होगा, textual graph जो है न, वो PB का actual graph है, यह जो value है, theoretical value, यह जो line-up को dotted दिख रहा है, उससे जादा value मिलेगा, आपको ऐसा आमेसा मिलेगा, उससे जादा उपर graph जाएगा, तो यह actually इस बार PB का graph है, ठीक है, और वैसे ही, PA का यह जो graph आप देख रहा है, यह जो graph है, यह वाला, यह तो theoretical graph है, जो PA का actual value है, वो theoretical graph से ज़्यादा value आना चाहिए, तो PA का यह graph actual नहीं है, actual graph क्या होना चाहिए, यह वाला graph, इससे ज़्यादा बड़ा उपर वाला जाएगा, तब अगर आप PA प्लस PB को जोड़ेंगे, PA का actual value और PB का actual value को जोड़ेंगे, यह एक्सपरिमेंटल वाल्यू, तब यह जो PA experimental आएगा, वो यह जो graph है, यह formula वाले PA प्लस PB को जोड़तर की graph बनाया गया था, अगर आपको ideal solution वाला graph याद है तो, हमें लेकिन formula वाला PA और PB नहीं जोड़ना है, हमें अगर actual value चाहिए, PA experimental value चाहिए, तो वो यह वाला actual value, यह जो उपर से graph गया न, यह वाला graph, यह वाला, यह PV का graph, यह PV का graph, और यह फिर PA का graph, इस दोनों को जोड़ना हो पड़ेगा, तो आपका जो इस बार actual graph है न, वो इसके उपर से जाएगा, यह सा कुछ, यह है, non-ideal solution का graph, जो कि positive deviation, सो कर रहा है, ठीक है, अब हम लोग बात कर रहे हैं, कि positive deviation, सो करने का क्या reason है, यह सा क्या खास बात है, positive deviation, सो करने लगा, तो देखे, होता क्या है, कि मांग लिया जाए, कि आपने, एक container लिया, जिसमें A डाला हुआ है, और A और A के बीच में जो force लग रहा है, A के दो molecule, सिर्फ एक container में A लिया, सिर्फ आपने, तो A और A के molecule के बीच में जो force है, वो है 10 newton, एक और container लिया, जिसमें B डाल दिया, pure B, और B और B के molecule के बीच में कुछ, जो force है, वो मानग जो कुछ ऐसा 12 newton है, 10 newton, 12 newton, कुछ भी है, और आपने इस दोनों के मिला करके एक तीसरा container लिया, जिसमें A और B अड़ किया, आपने, A प्लस B इक्वल टू दिस, तो इसमें जो A और B के molecule एक साथ है, इन दोनों के बीच का जो force है, वो force मान ले जाएकर 2 newton हो गया, या 1 newton हो गया, यहीं कि A के molecule का आपस में जो force था, B के molecule का आपस में जो force था, उससे काफी कम यह force हो गया, तो होगा क्या, liquid molecule का आपस में force लग नहीं रहा है, जब mixing हुआ, पहले लग रहा था, पहले जब A और A अकेला था, तो लग रहा था, B और B अकेला था, तो भी force लग रहा था, जब A और B का mixing हो गया तब यह force लगना बंद हो गया तो क्या होगा यह liquid आसानी से वेपर में convert होंगे जितना आप सोच रहे हैं जितना वेपर बनना चाहिए उससे बहुत ज़्यादा वेपर बनेगा उससे ज़्यादा वेपर बनेगा तो क्या होगा पा का जो value actual आएगा या जो experimental value आएगा वो जो theoretically आप calculate करते हैं तो इनके बीच में जो force लगना चाहिए पहले के comparison में पहले 10-12 newton के आसपास force लग रहा था अभी इनके बीच में force बहुत कम हो गया है इसलिए ये जो molecule है ये liquid state में नहीं रागे किदर चले जाते हैं वेपर एस्टेट में जाने लगते हैं तो वेपर प्रेसर बढ़ जाता है और वैसा ही B के लिए भी हुआ है कि B के molecule पहले कित इसने force लगने लगे 2 newton लगने लगे A और B का अपस में तो जो pressure of B है जो actual value है या जो experimental value है वो rot log of formula से जो निकल के आता है P not B X B उससे काफी ज्यादा निकल करके आएगा और ज्यादा निकल के आएगा तो इस दोनों का sum भी ज्यादा होगा और solution non-ideal हो जाएगा with positive deviation इसी का तो हम लोग summarize करके लिख लेते हैं एक बार तो यह जो condition है वो क्या condition है कि देखे यह वाला graph अभी हमने बनाय था यह वाला graph यह है P B का actual graph यह है P A का actual graph और यह है P S का actual graph तो है कि attractive force between attractive force between molecules of A and B A और B के बीच में जो force attractive A और B के बीच में जो attractive force है is smaller than that of AA and BB molecules यह force कम है किसके comparison में यह A और A का आपस में जो force लग रहा था और B और B का आपस में force लग रहा था उन दोनों से कम है A और A के बीच में force अगर 10 newton लग रहा था B और B के बीच में अगर माल जैसे कुछ 15 newton लग रहा था तो A और B में कितना force लग रहा है वो कुछ 5 newton या 4 newton या 3 newton लग रहा है इसा देखे है यह जो हम force का value बता रहे है यह अपने मन से बता रहे है ताकि आप समझ जाए इसा नहीं कि 4 newton force लगता होगा या 10 newton force ही लगता होगा ठीक है यह value हम अपने मन से आपको समझाने के लिए बता रहे है ठीक है लेकिन condition fix है condition यह है कि A के आपस में अगर 10 newton लगता है और B और B का आपस में 15 newton लगता है तो A और B का आपस में कम force लगा इधर जितना लगता है उससे काफी कम यह 4 newton हो सकता है हो सकता इधर 5 newton लगे है ऐसा कुछ भी हो सकता है ठीक है अब इसके example लेते हैं कि कौन-कौन से example में ऐसा non-ideal solution बनेगा with positive deviation इसके example से जैसे देखिए अगर आप alcohol लेते हैं जैसे alcohol alcohol का एक formula लिख देते हैं जैसे CH3 CH2 OH तो आप देखेंगे alcohol के molecule आपस में H bond, alcohol के molecule यह component A है तो आपस में यह लोग कौन सा force लगाते होंगे A और A H bond लगाते होंगे यह H bond लगाते हैं, H bond यानि कि बहुत strong force लग रहा है आपस में और दूसरा acetone ले ले लिजिए CH3 C double bond O CH3 तो अब acetone के H bond मना नहीं सकता है तो acetone के molecule आपस में कौन सा force लगाएंगे तो यह acetone एक polar molecule है तो यह dipole dipole force लगाएगा यह wonderful force बोलिए clearly confusion अटाने के लिए कौन सा force लगाएगा H bond लगने रहा है तो wonderwall force लगेगा ठीक है और यहाँ पर especially wonderwall का category पूछेगा कोई तो हम बोल सकते हैं dipole dipole क्योंकि यह polar molecule इसमें dipole moment कुछ न कुछ होगा यह carbon oxygen bond है यह bond में oxygen पर delta negative रहेगा carbon पर delta positive रहेगा तो polar bond है तो dipole dipole force लगेगा लेकिन इस दोनों को जब मिला देंगा अब तो जैसे मालज़े अपने A और B को आपस में मिला दिया इस दोनों को एक container में add कर दिया तो क्या होगा इस दोनों को जब एक container में add कर देंगे तो यह जो A और A के molecule आपस में H bond लगा रहे थे उसको उसके बीच में यह गुज़ दाएगा एसिटोन और यह इसको H bond लगाने नहीं देगा तो यह देखिए यह अपने तो कमजोर फोर्स लगा ही रहा था यह molecule जो यह alcohol के molecule थे जो H bond आपस में लगा रहे थे उसको भी यह H bond लगाने अभी नहीं दे रहा है तो उससे क्या हो रहा है उससे हो रहा है कि A और B का जो यह जो दोनों molecule है इसको A मल लगते हैं इसको B मल लगते हैं तो A और B का जो आपस में interaction है वो कमजोर हो गया है पहले जो interaction चल दा था A और A का या फिर B और B का वो interaction ज्यादा मजबूत था एक केस में तो H bond था बात में H bond तूड गया तो यह interaction कैसा हो गया कमजोर हो गया interaction कमजोर हो गया तो ज्यादा वेपर more vapor firm होने लगा more vapor firm होने लगा क्योंकि liquid के molecule आपस में interaction नहीं कर रहा है ज्यादा वेपर बनेगा तो जो P experimental आएगा वो ज्यादा निकल करके आएगा चलिए बात कर लेते हैं यह जो non-ideal solution है ना non-ideal solution with positive deviation जिसके बारे हम लोग बात कर रहेते हैं उसको क्या-क्या खासियत है तो देखिए यह property जो भी है ना यह देखिए यह graph है आप graph हम बार बार बना रहे हैं ताकि आप ध्यान रखें यह है PB का actual graph यह है PA का actual graph और यह graph है PS क actual graph और यह dotted graph है वो ideal solution अगर ideal solution बनता तो dotted जैसा graph होता ठीक है ना properties क्या-क्या है non-ideal with positive deviation इसके जो खासियत हैं क्या-क्या खासियत है तो पहले खासियत किस basis पर निकालते हैं तो उसका तरीका simple है कि आपको interaction देखना है A और A का interaction B और B का आपस में interaction और जब मिला देंगे दोनों को जोड़ करके दोनों को यह बना देंगे तो A और B का आपस में interaction तो positive deviation कब होता है जब A और A की बीच में 10 newton का force लग रहा हो B और B की बीच में 10 newton तो A B की बीच में कुछ कम बहुत कम 2 newton का force लग रहा है इससे होगा क्या होगा यह कि जब A का आ पूड़ेंगे ना यह 20 ml मिलेगा क्या नहीं हुआ क्या है पहले A और A आपस में ज्यादा force लगा रहे थे 10 newton लगा रहे थे तो A और A के molecule आपस में नजदीक नजदीक रहते थे अभी B और B के molecule भी आपस में 10 newton या कुछ ऐसा 12 newton लगा रहे थे 12 पंद्रा ऐसा कुछ भी म चला गया क्यों क्योंकि फोर्स घट गया है फॉर्स घट गया है जब molecule दूर दूर चला गया थे ज्यादा जगा सेगए और मोर स्पेस रिक्वाइड होगा इसको रहने के लिए more space, ज्यादा space चाहिए तो क्या होगा 10 ml, 10 ml दोनों मिलाएंगे तो 20 ml में जगा 20 ml जगा में ये लोग नहीं एटाएगा इसको कितना जगा चाहिए, कुछ इदा 25 ml ऐसा कुछ चाहिए ठीक है न, 10 ml, 10 ml मिलाएंगे तो तो इसी को बोलते हैं हम लोग delta V mixing greater than 0, 10-10 ml मिलके 20 होना चाहिए, हो केतना गया 20 से ज़्यादा, पचीश हो गया delta V mixing greater than 0 अब बात कर रहे हम लोग delta H mixing का तो delta H mixing फिर भई बात है अगर दो अबजेक्ट की बीच में attractive force बढ़ा है तो energy release होता है attractive force बढ़ा है energy release होता है, जैसे pen अगर गिरे earth पर, तो यह pen, यह माले यह एक पत्थर है, जो कि earth पर गिर गिया तो energy release होता है, किस form है तो देखेंगे, जब pen कोई पत्थर गिरता है earth पर, तो sound वगरे निकलता है यानि energy बाहर निकलता है क्यों? क्योंकि यह attractive force से दोनों जूड़ जाते है, तो जब attractive force बढ़ता है, तो energy release होता है energy, energy बाहर निकलता है, और जब attractive force घटता है, तो energy देना पड़ता है है कि नहीं? energy बाहर में निकलेगा energy, उसका उल्टा काम होगा, energy देना पड़ेगा तो देखिए, अभी हुआ क्या है कि जब A और B को मिला है, तो attractive force घटा है या बढ़ा है? attractive force घट घट गया है यानि आपको energy देना पड़ेगा इस process में, तो delta S mixing greater than zero energy देना पड़ेगा, endothermik कैसा process है यह? endothermik, energy इसमें release नहीं होगा energy कब release होता, जब attractive force बढ़ जाता delta V होगा, अब आगे बात करते है delta S mixing हमने तो यह पढ़ाई हैं, आपको पहले बताए हैं कि delta S तो हमेशा greater than zero होता है क्यों? delta S इसलिए greater than zero होता है क्योंकि जब भी दो चीज़ को मिलाएंगे A और B को मिलाएंगे तो दोनों आपस में randomly mix हो जाता है या दोनों जो mix होते हैं तो उसमें randomness बढ़ जाता है, ठीक है? इसलिए delta S mixing जो वो कैसा है, हमेशा greater than zero, more random होता है, randomness बढ़ जाता है random increases और delta G mixing क्या होना है? delta G mixing होना है less than zero, क्यों? क्योंकि यह तो process के spontanity different करता है, यह process spontaneous होता है, देखिए जब भी दो चीज़ को मिलाते हैं तो mixing is spontaneous, अपने आप ही होता है अगर अपने आप नहीं हुआ, तो mix होगा इने जैसे water plus oil यह अपने आप मिलता है क्या? नहीं मिलता है, तो इसको आप mix कर भी नहीं सकता है कभी force करके दो चीज़ों को mix नहीं किया सकता है, water oil कभी आपस में नहीं मिलेंगे तो जब भी दो चीज़ मिलते हैं आपस में, तो अगर वो दोनों एक दुसरे में घुलना है, डिजॉल होना है, तो वो अपने आप होजे से, आप एक पानी में नमक रखके छोड़ दो तो तीन घंटा पुरा घुल जाएगा, चीनी रखके छोड़ दो, पुरा अपने आप डिजॉल हो जाएगा process spontaneous AC delta G mixing negative होगा ठीक है चलिए, अब हम लोग बात कर रहे हैं ideals, non-ideal solution with negative, non-ideal तो है negative deviation negative deviation का क्या मतलब हुआ इससे परले हम लोग पढ़ेते है positive deviation अभी अप लोग graph पर ध्यान मत दिजेगा graph के बारे हम बताएंगे अलग से ठीक है, परले समझाज़े negative deviation का मतलब क्या है, देखिए non-ideal का मतलब क्या है non-ideal का मतलब है, जो P experimental है वो बरावर नहीं, किसके बरावर नहीं है तो जो roll law के formula से pressure निकालते हैं कैसे निकालते हैं, P S is equal to P note A, X A, plus P note B, X B ये जो roll law से निकालते हैं, ये वहला pressure roll law का formula यूज़ करके experimental pressure इसके बरावर होना चाहिए था तो ideal हो जाता, ये नहीं है तो क्या है, ये non-ideal, negative division का मतलब क्या हुआ negative से क्या significance है, negative मतलब क्या है कि ये जो pressure है नहीं तो बरावर नहीं तो जादा है या कम है ये, ये जादा है ये कम है तो कम है, कम का मतलब ये नहीं कि सुचना है, ये negative है ये है कम एक्चली, ये pressure मान लेजा अगर आपका vapor pressure इदर 10 tor निकल का आता है, tor प्रेसर का एक unit है, यहाँ कितना निकल का आएगा, यह experiment करेंगे तो आपको 5 ही tor मिलेगा, ऐसा कुछ, formula से अपने निकला, roll-off formula से 10 tor, experiment करके निकल गया, 5 tor, तो कम pressure इसलिए इसको बोल देता है, negative deviation, ठीक है, तो लोग बात करेंगे कि ऐसा negative deviation आता क्यों है, देखिए, solution का pressure, roll-off, कैसे निकलते हैं, तो आपको PA प्लस PB निकलना पड़ता है, PA का formula यह यूज करते हैं, और दोनों को जोड़के solution का pressure बोलते हैं, और experiment करके आप कोई device लेकर के pressure measuring device से pressure measure किजिए, और देखिए, कि दोनों में क्या difference है, तो यह जो experimental pressure यह कम कब हो सकता है, वो कम तब होगा, जब PA, यह के द्वारा लगाएगा जो actual pressure, यानि जो experimental pressure है, वो formula से निकले हुआ जो pressure, formula से कितना pressure निकले हैं, तो P naught A, X A, formula से निकले pressure से, या फिर ऐसा बुलिए, formula से निकले हुआ pressure के हम लोग, PA बोलते हैं, और यही PA जो है, इसी PA का formula लिख दरे हैं, यह हम लोग, P naught A, X A, तो formula से निकले हुआ pressure, actual pressure, उससे काफी कम होगा, और वैसा ही condition B के लिए होगा, कि PB, B का जो actual pressure लगा रहा होगा, B के molecule, वो जो B का formula स निकला हुआ, P naught B, X B, यह Rawls law के formula से निकला हुआ pressure है, तो इससे कम होगा actual pressure B का, तब graph बनाते हैं, तो अभी हमने just बनाता है, यह जो graph है, PA का या PB का, यह पहली बत तो यह straight line graph है dotted, यह ideal solution के case में इसा graph बनता है, तब बते कौन सा graph, PA कौन सा PB हैं, यह वाला बते कौन सा है, अभी जार्श तमने बनाय था, तो हम बताते हैं, यह वाला जो graph है न, यह देखिए, X B 0 है न, X B 0 पर कौन 0 होगा, PB 0 होगा, या PA 0 होगा, X B 0 पर PB 0 होगा, यह 0 से start on the graph किसका है, PB का है, और यह वाला graph तो किसका हो जाएगा, PA का हो जाएगा, लेकिन यह graph तब होता, यह द नेगेटिव मतलब जो actual PA का graph है, वो इस graph से नीचे जाएगा, प्रेसर उसका कम रहेगा, तो यह जो PA का graph है, इसका actual graph है, यह graph जो आपको दिख रहा है, यह वाला नहीं है, जो dotted line है, PA का actual graph इससे कम हो गए, यह ने की graph नीचे से जाएगा, यह negative deviation, यह है PA का actual graph, PA, ठीक है, वो इसे पी-बी का जो graph है, जो आपको दिख रहा है, वो graph पी-बी का नहीं है, यह जो graph है, यह ideal होता तब यह वाला graph होता है, यह वाला जो दिख रहा है, तो पी-बी का graph होगा क्या, इस graph के नीचे से गुज़रेगा वो, चलिए non-ideal solution, ठीक है, चलिए, अब इसमें क्या क अब होता है, जब आप straight line वाले graph को जोड़ते, लेकिन अभी तो आप curve graph को जोड़ते हैं, जो कि straight line वाले graph के नीचे है, तो जोड़ करके भी जो graph हैगा, पी-बी को जोड़ करके, वो भी इसके क्या आएगा, नीचे आएगा, तो यह हो गया non-ideal solution with negative deviation का graph बन गया, ठीक है, इस graph को सब लोग ध्यान में रखे, positive deviation और negative deviation, अब हम लोग चलते हैं कि आखिर कब positive deviation हो करता है और कब negative deviation हो करता है, ठीक है ना, तो negative deviation के condition में हम लोग बात करते है, condition मतलब आखिर कौन सा situation हैगा कि graph negative deviation हो जागा, यह दखिए negative deviation वाल ग्राफ, graph सब नीचे से गुजर रहा है यह सारे graph नीचे से, actual graph जो होने चाहिए उसके नीचे से गुजर रहा है, यह हो गया PV का graph, यह हो गया PA का graph, यह वाला graph, ठीक है ना, और यह हो गया pressure of solution, sorry, थोड़ा से इसमें गरबढ़ी यह है, कि जो PA PV का graph यहां पे indicate क्या हो है, पीवी का graph यह वाला graph यह वाला graph है, यह वाला graph है, और PA का ग्राफ है, तो PA का graph यह वाला graph है, ठीक है, और यह है आपका, तो यह ideal के पारेम बात कर रहा हैं, नम्लोब, जब अऍडियल होता तो PA का गराफ सब ता इसके लिखाण धूब यह गराफ आपको धिहान डखना है तो अब फिर देखें, कंडिशन के अग कंडिशन फिर वही बात है कंडिशन सब कुछ attractive force पर ही depend करता है attractive force between molecules of A and B देखिए container ले लिजिए जिसमें A रखिए और एक container ले लिजिए जिसमें B रखिए तो A और A और B के बिच में कुछ interaction होगा दोनों को जोड़ करके एक नया container बनाईए दोनों liquid मिला दिजिए इसमें और नया container में A और B के बिच में A और B का आपस में interaction होगा negative deviation का मतलब क्या है negative deviation का मतलब है कि pressure कम exert कर रहा है यानि कि अगर A और A के बिच में 10 newton force लग रहा है और B और B के बिच में कुछ ऐसा 12 newton force लग रहा है और A और B को जब आप आपस में मिलाए तो कुछ ऐसा हुआ कुछ ऐसा situation आया कि A और B आपस में कुछ ऐसा 20 newton force लगाने लगे तो क्या होगा तो सबसे पहली बात तो यह होगा कि A और B के liquid के बिच में अगर ज़्यादा force लगने लगा तो यह vapor बनने की tendency नहीं रखेगा या कम रखेगा यह vapor बनना ही नहीं चाहेगा जब vapor नहीं बनना चाहेगा तो vapor pressure कम हो जाएगा इसी लिए A के द्वारा जितना actual pressure लगना चाहिए राड शलो सोज आप calculate करता है P not A x से उससे कम pressure लगाता है क्यों क्योंकि A और B के molecule को जब आपस में मिलाए हैं तो इनके बीच में बहुत strong force of attraction लगने लगा यह 20 newton पहले 10 newton था या 12 newton का force था अभी 20 newton हो गया अब वही जो A के साथ होगा वही B के साथ होगा जो PB actual होगा जो B का actual force प्रेशर होगा वो भी कम मिलेगा क्योंकि B और A का आपस में बहुत interaction है तो न तो B के molecule vaporize हो रहा है और नहीं A के molecule vaporize हो रहा है मतलब basically vaporize होंगे लेकिन कम vaporize होंगे तो PB actual is less than P not B x B यानि formula से जो value निकालते हैं उससे कम निकल करके आएगा तो वही यहां लिग दिया गया है attractive forces between molecules of A and B A और B के बीच में जो force है यह वल्ला यह जो force है 20 newton का is greater than that between AA molecules and BB molecules ठीक है अब लोग बात करते हैं इसके examples के क्या-क्या example है negative division मतलब force बढ़ना चाहिए तो generally इसके example में ऐसे molecule होंगे जब A और B को आप मिला है आपस में और दोनों के बीच में strong H bond बन जए क्या हो strong hydrogen bond बन जए दोनों molecule आपस में इतना जुड जाएं कि vapor बनना न चाहिए दोनों liquid इतना जुड जए जैसे देखिए आप H2O है और इसमें मिला दीजिए HNO3 HNO3 तो देखिए H2O का structure क्या है यह है HNO3 का structure क्या है यह है HO और NO2 यह है HNO3 है देखिए जब water और HNO3 को मिलाएंगा तो यह H bond बन गया देखिए यह बहुत strong H bond बन जाएगा strong H bond बन जाएगा तो उसके चलते होगा क्या होगा यह कि यह दोनों को मिलाएंगा अब दोनों के बिच में strong force बन गया दोनों liquid में तब liquid vapor बनना नहीं चाहेगा clear है न liquid vapor बनना नहीं चाहेगा या tendency vapor बनने का कम हो जाएगा less tendency हो जाएगा tend to vaporize vapor बनने का tendency कम हो जाएगा तो vapor pressure कम मिलेगा इसलिए graph आपको सारा नीचे दिखाए दे रहा है ठीक है तो अब बात करता है कि इसके properties क्या क्या है तो non-ideal with negative deviation के properties क्या क्या खास जाते है फिर बाता है यह जो properties है वो depend करता है कि इस बात पर force of interaction तो non-ideal का मतलब क्या है non-ideal का मतलब है sorry with negative deviation इसका मतलब क्या है A और A के बीच में जो force लग रहा था attraction का वो था मानलो 10 newton A और B के बीच में कितना force लग रहा था sorry दूसरे container में B रखावा है तो B और B के बीच में कितना force लग रहा था यह भी कुछ मानलो आपका था 12 newton अभी A और B आपने मिलाया और force कितना लगने लगा तो कुछ force लग गया 25 newton मानलो force जदा लगने लगा तो vapor बनने का tendency कम हो गया vapor में convert नहीं हो रहा यह liquid तो vapor pressure कम हो गया इसलिए यह negative division का ला रहा लेकिन force जदा लगने से हुआ क्या attractive force बढ़ा है और बोलेंगे delta x mixing less than 0 delta x mixing less than 0 अब एक कम करते हैं तो A का आपने ले लिया 10 ml B का भी ले लिया आपने कितना 10 ml दोनों को जोड दिया तो कितना ml मिलना चाहिए आपको यहादर मिलना चाहिए आपको 20 ml लेकिन आप देख रहे हैं कि जब A और B को आपस में मिलाए हैं तो force बड़ा ज़्यादा लगने लगा दोनों में 25 newton लगने लगा तो क्या होगा molecule नजदीक नजदीक आ जाएंगे molecule नजदीक नजदीक चले जाएंगे तो जगा कम चेकेगा तो 10-10 ml मिल करके 20 ml का जगा चेकना चाहिए था लेकिन उससे कम चेका कुछ यह हो जाएगा आपका 18 ml या फिर 15 ml या फिर 16 ml या इसा हो जाएगा इससे कम लोग बोल देंगे delta V mixing less than 0 ठीक है अब आपको पता ही है delta S mixing यह क्या होता है यह तो हमेशा greater than 0 होता है क्यों क्योंकि दो चीज को जब भी मिलाएंगे तो दो चीज को मिलाएंगे जिसे A or V को आपने एक कंटन में डाल दिया तो क्या होगा रेंडमनेस बढ़ गया होगा दो चीज मिलते हैं न कभी भी तो दोनों एक दूसरे में randomly घूल जाते हैं तो रेंडमनेस बढ़ गया एक डिल्टा डिल्टा एस मिक्सिंग गरेटा देंग जीरो और दूसरा कि डिल्टा जी मिक्सिंग जैसे अभी जो हमने एक्जाम्पल लिया था न वो था HNO3 को मिलाए थे पानी में HNO3 प्लस वाटर का एक्जाम्पल लिये थे अभी हम लोग नेगेटिव डिवेशन में तो बताए HNO3 एसीड है ना एसीड और वाटर को जब मिलाते हैं यह अपने आप डिजॉल होता है यह आपको मिलाना पड़ता है जवरदस्ति उसको अपने आप ही डिजॉल होता है तो जो Process अपने आप होता है उस Process का Mixing का यो डिल्टा जी है वो क्या होता है तो अब हम लोग क्या करते हैं कि Ideal निगेटिव Ideal Non Ideal के दो टाइप इन सब का अपस में Cooperation करते है एक बार और यह हमारा summary हो जाएगा आज के class का तो देखिए क्या है यह आपका delta v mixing delta v mixing ठीक है तो देखिए पहले कुछ parameters है पहला parameter क्या है roll's law के अधार पर roll's law को अगर follow करता है तो वो कहलाएगा यह अगर follow करता है तो क्या कहलाएगा ideal follow करने का मतलब p experimental किसके पर होना चाहिए roll's law के formula से निकला गया pressure formula क्या होता है formula होता है p not a x a plus p not b x b यह formula से जो pressure solution का pressure निकलेंगे इसको हम लोग ps बोल देते हैं यह जो formula से निकलाव pressure यह experimental pressure है दोनों बराबर होने चाहिए non ideal मतलब क्या है कि roll's law को follow नहीं कर रहा है ठीक है follow नहीं करने का मतलब जो p experimental है वो formula से निकला गया solution का pressure p not a x a plus p not b x b p not b x b यह बराबर नहीं है experimental निकला गया इसको अच्छे से लिए experimental के द्वारा निकला गया pressure तो बराबर नहीं है तो कौन ज़्यादा है positive deviation मतलब experimental pressure ज़्यादा है इसलिए देखे ग्राफ यह उपर से गया है ठीक है ना और यहाँ पर क्या होगा p experimental is less than p not a x a plus p not b x b ठीक है और अब देखिए यह ग्राफ है ग्राफ हम नहीं बता रहे हैं भी क्योंकि डीटेल में हम बता चुके हैं तीनों ग्राफ interaction क्या है interaction के वेशिस पर a और a का interactive force है वही b और b का रहता है लगबग बरावर और a और b का भी उसके बरावर रहता है यहाँ पर क्या है positive division में a और a का आपस में interaction है और b और b का जो interaction है इस दोनों से कम interaction होता है किसका a और b का interaction कम हुआ force कम लगा अट्रेक्टिव तो वेपर ज़ादा बना है और negative division मतलब जो आपस में a और a और b और b का होता है interaction उससे ज़्यादा force लगता है interaction का a और b के बीच में इसलिए वेपर कम बनते हैं pressure आपको कम दिखाए दे रहा है जो solution का pressure और actual pressure वो कम दिखाए दे रहा है force देखिए पहले जो force था उससे कम force लग रहा है यानी एक्ट्रेक्टिव force कम हो गया है force कम हो गया यानही energy फोर्स बढ़ जाता है attractive तो energy release होता है attractive force बढ़ गया तो energy release होता है attractive force कम हो गया थो energy देना पढ़ाए यानी delta H mixing greater than 0 और यहां पर force कम अगया तो less than 0 बाकि delta G mixing हमेशा less than 0 होता है क्योंकि delta G mixing तो depend करता है process spontaneous है या नहीं तो तो सारे process ही spontaneous होते हैं solution अपने आप बनता है इसलिए यह value है delta G mixing का less than 0 है और delta S mixing हमेशा greater than 0 होता है क्योंकि दो चीजों को mix करते हैं मिलाते हैं आप तो randomly वो लोग mix हो जाते हैं और randomness बढ़ जाता है delta V mixing आपको पता है कि यहां पर 0 होता है जब दो चीजों के बीच में force लगना कम हो गया A और B के बीच में force लगना कम हो गया है तो molecules दूर दूर जाएंगे तो ज़्यादा जगह शेकेंगे यहां पर force A और B के बीच में देख रहा है force ज़्यादा लग रहा है force ज़्यादा लग रहा है यहां यहां ज़्यादा लगना कम जगह में रहेंगे यहां देल्टा V mixing less than 0 हो जाएगा यह समरी है बच्चों अभी हम इस पर based इस exercise इस वीडियो पर based आपको एक assignment देंगे आपको वो assignment solve करना है और अगले class में लेकर करना है ठीक है चलिए thank you very much चलिए तब आप लोग जो fourth वीडियो में हम लोग ने ideal non ideal के concept के बाड़े में discuss किया है उसको समझ गया होंगे इसकी अधार पर आपको आज का यह exercise जो display हो रहा है इसको solve करना है यह देखिए question number one इसको no down कर लेज़े हम इसका pdf भी google drive पर upload कर देंगे और आपलों को link भेज़ देंगे यह two, three, four, five और six यह total six question है two से लेकर के five तल display हो रहा है और यह eight question है total और यह six, seven और eight यह total eight questions है यह आप solve कर लेंगे इसका pdf भी हम आपको भेज़ देंगे ठीक है चलिए thank you very much